सब्सक्राइब करें चैनल को और बेल आइकन को क्लिक करें लेटेस्ट वीडियो सबसे पहले पाने के लिए दोस्तों। Hello dosto, स्वागत है आपका मेरी चैनल मिस्टर एटॉक में। मेरा नाम है अंकित और दोस्तों e shram card आपने बनवा लिया है, लेकिन दोस्तों अगर आप अभी चाहते हो e shram card को अपडेट करना, मतलब दोस्तों यहाँ पर आपको bank account change करना है, आपको nominee का नेम चेंज करना है या फिर जो आपका स्किल है वो चेंज करना है, तो आप कैसे कर सकते हो। क्या दोस्तों e shram card बनने के बाद भी ये आप खुद से ही चेंज कर सकते हो। तो कैसे चेंज करना है वो मैं यहाँ पर आपको बताने वाला हूँ। e shram card को करेक्शन कैसे करना है और आप अपने आप ही ये डिटेल ऐड कर सकते हो, चेंज कर सकते हो। चाहे दोस्तों चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। लेकिन दोस्तों अगर आपने मेरी चैनल अभी तक सब्सक्राइब नहीं की है तो दोस्तों सब्सक्राइब का बटन नीचे है, जल्दी से सब्सक्राइब कर लो और बेल आइकन को ज़रूर क्लिक करना और इस वीडियो को लाइक ज़रूर कर देना। तो दोस्तों चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। तो दोस्तों सबसे पहले आपको e shram card की वेबसाइट पर आना है। यहाँ पर आपको रजिस्टर ऑन ई श्रम के नीचे एक ऑप्शन मिलेगा अपडेट, उसके ऊपर हमें क्लिक कर देना है। तो दोस्तों यहाँ पर क्लिक करने के बाद यहाँ पर ऊपर एक ऑप्शन है ऑलरेडी रजिस्टर्ड, यहाँ पर क्लिक करना है और अपडेट प्रोफाइल वाले ऑप्शन पे क्लिक कर देना है। यहाँ पर आपको अपना जो रजिस्टर्ड mobile number है वो mobile number डालना है और ठीक उसके नीचे जो कैप्चा शो हो रहा है वो कैप्चा भी फिलअप कर देना है और सेंड ओटीपी पे क्लिक करना है। रजिस्टर Mobile पे एक ओटीपी आएगा, ओटीपी यहाँ पर डाल देना है और सबमिट पे क्लिक करना है। यहाँ पर दोस्तों आधार नंबर डाल देना है, अपना 12 डिजिट का आधार नंबर डाल दो। उसके बाद नीचे ओटीपी वाला ऑप्शन सिलेक्ट कर लो, यहाँ पर आपको अपना कैप्चा डाल देना है और सबमिट वाले ऑप्शन पे क्लिक करना है। फिर से एक रजिस्टर Mobile में ओटीपी आएगा, ओटीपी यहाँ पर डाल देना है और वैलिडेट के ऊपर क्लिक करना है। तो दोस्तों यहाँ पर ये पोर्टल खुल चुका है। यहाँ पर हमें अभी अपडेट ई केवाईसी इंफॉर्मेशन पे क्लिक करना है। डाउनलोड करना चाहो तो डाउनलोड पे क्लिक कर सकते हो, हमें अपडेट करना है तो अपडेट प्रोफाइल पे हम क्लिक करेंगे। दोस्तों यहाँ पर आप personal information, address, education, income, pre bank details सब अपडेट कर सकते हो। तो हम अभी पर्सनल इन्फॉर्मेशन में अपडेट करना चाहते हैं तो यहाँ पर क्लिक करना है और यहाँ पर यस पे क्लिक करना है। तो दोस्तों यहाँ पर देखो आप कोई भी डिटेल्स चेंज मतलब कि चेक करना चाहते हो तो यहाँ पर कर सकते हो और चेंज करना चाहते हो अपने nominee का नेम तो नीचे nominee का नेम है, चेंज कर सकते हो। Mobile number भी यहाँ पर एडिट करके आप यहाँ पर दूसरा नंबर डाल के सेंड ओटीपी पे क्लिक करके ओटीपी डाल के आप सबमिट कर सकते हो, नंबर चेंज कर सकते हो। तो यहाँ पर दोस्तों ये हो गया पर्सनल प्रोफाइल। अभी दोस्तों आपको address update करना है तो address वाले ऑप्शन पे क्लिक करना है, यस करना है। यहाँ पर दोस्तों देखो रेसिडेंशियल address, तो address भी आपको यहाँ पर अगर चेंज करना है तो यहाँ पर आप अपना पूरा address है वो डाल दो जो चेंज किया है आपने वो, ठीक है। उसके बाद नीचे भी आपको सेम डालना है और अपडेट पे क्लिक करना है तो आपका जो address है वो अपडेट हो जाएगा। एजुकेशनल एंड इनकम, तो यहाँ पर आप अपना एजुकेशन भी अगर चेंज करना चाहते हो, आपने गलती की है तो कर सकते हो। यहाँ पर चेंज करके फिर से आपको अपडेट करना होगा और कंटिन्यू पे क्लिक करना होगा। उसके बाद दोस्तों यहाँ पर आए आपका स्किल, तो आपने अगर कोई बिजनेस चेंज किया है तो यहाँ पर आप चेंज कर सकते हो। यहाँ पर देखो सिलेक्ट का ऑप्शन भी है, अगर यहाँ पे आप अपना चेंज करना चाहते हो बिज़नेस तो चेंज कर लो और उसके ठीक नीचे आप कितने साल तक इस बिज़नेस में हो तो वो भी आप सिलेक्ट करके अपडेट पे क्लिक कर दो और कंटिन्यू पे क्लिक कर दो तो अपडेट हो जाएगा दोस्तों। उसके बाद जो लास्ट है वो है bank account डिटेल। तो यहाँ पर bank account डिटेल में दोस्तों आपने पुराना अकाउंट अगर बंद हो चुका है तो नया अकाउंट भी यहाँ पर आप डाल सकते हो। अकाउंट नेम, अकाउंट नेम आपको नहीं डालना है, अकाउंट नंबर, IFSC code और सर्च करोगे तो आपका डिटेल्स आ जाएगा। उसके बाद अपडेट और कंटिन्यू पे क्लिक करोगे तो आपका बैंक का डिटेल भी अपडेट हो जाएगा। तो दोस्तों जो भी डिटेल्स आपने अपडेट की है वो हुई है या नहीं वो देखने के लिए प्रीव्यू प्रोफाइल पे आपको क्लिक करना है और यस करना है। तो दोस्तों यहाँ पर जितनी भी डिटेल्स है वो आपने अपडेट की है वो सारी डिटेल्स यहाँ पर शो होगी। आपको देख लेना है जो भी डिटेल्स आपने अपडेट की है वो यहाँ पर सही सही हुई है या नहीं। अगर दोस्तों नहीं हुई है तो नीचे आपको स्क्रॉल करना है, यहाँ पर स्क्रॉल करते जाना है, आपको चेक करते जाना है और नीचे अगर नहीं हुई है तो यहाँ पर आपको बैक वाला ऑप्शन भी मिलेगा। देखो बैक का बटन है, उस पर आप क्लिक करके जो डिटेल्स है वो फिर से आप अपडेट कर सकते हो दोस्तों। अगर आपको लगता है कि सारी डिटेल्स सही है दोस्तों तो यहाँ पर आपको कुछ नहीं करना है, सिर्फ प्रिंट वाले ऑप्शन पर क्लिक करके इसको आप प्रिंट निकालना चाहो तो यहाँ पे प्रिंट भी कर सकते हो, सेव एज पीडीएफ भी कर सकते हो। जी हाँ दोस्तों, ठीक है। तो अभी हमारा जो e shram card है वो अपडेट हो चुका है। ठीक है दोस्तों, अगर आप भी अपडेट करना चाहते हो अपना e shram card तो इस तरह से आप आसानी से अपडेट कर सकते हो दोस्तों। e shram card update करना बहुत ही आसान है, आपको कहीं भी सेंटर में जाने की ज़रूरत नहीं है, आप खुद से ही ये डिटेल्स ऐड कर सकते हो। जी हाँ दोस्तों, वीडियो अच्छा लगा हो तो लाइक करना, शेयर करना और e shram card रिलेटेड और भी वीडियोस मैंने डिस्क्रिप्शन में दिए हैं, आप वहां पर जाकर देख सकते हो। Thank you so much for watching.